नमस्कार, मैं Amit DWIVEDI आप सभी का स्वागत करता हूं भारत मोबिलिटी 2024 में, जहां पर Tata Motors कॉमर्शियल व्हीकल ने अपने new Tata Ace bifuel CNG 2.0 को प्रदर्शित किया है। क्या कुछ है खास इसमें, चलिए आपको दिखाते हैं इस डिटेल वीडियो में। तो आइए आपको दिखाते हैं इसका फ्रंट लुक, क्या-क्या चीजें मिल जाती है। तो एक बढ़िया हेडलैम्प मिलता है जो कि इस सेगमेंट पे आपको बहुत अच्छा लगने वाला है। बढ़िया ग्रिल मिल जाएगा इस तरीके से, टाटा का लोगो, और ये अच्छा अप्रोच एंगल यहाँ पर दिखा रहा है। और ऊपर देखेंगे तो वाइपर वगैरह काफी अच्छे से यहाँ पर दिया गया है। एस गोल्ड आपको यहाँ पर लिखा हुआ मिल जाएगा और एक बढ़िया आपको विंड स्क्रीन, मतलब इतना बड़ा एरिया आपको मिल जाता है। इस सेगमेंट में पहली बार बायोफ्यूल को इन्होंने इंट्रोड्यूस किया है।
इसकी अगर खासियतों की बात की जाए तो आपको बता दूं, इसमें आपको बेहतरीन फ्यूल इकोनॉमी मिलती है, जिससे बिजनेस में फ़ायदा होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और इसमें आपको ज़्यादा पेलोड कैपेसिटी मिलती है और लीफ स्प्रिंग सस्पेंशन दिया गया है, जिसके चलते आपको और ज़्यादा सामान उठाने का चांस मिल जाता है। और ये टोटल कॉस्ट ऑफ ओनरशिप, जिसे आप टीसीओ कहते हैं, उसे बढ़ा देता है। इसकी पेलोड कैपेसिटी 640 किलोग्राम की है। इस गाड़ी में दिया गया है छह सौ चौरानबे सीसी का bi fuel 4 stroke water cooled engine, जो पेट्रोल पर 22 किलोवाट और सीएनजी पर 18.3 किलोवाट का पावर जनरेट करता है। टॉर्क की बात करें तो पेट्रोल पर ये 55 एनएम का टॉर्क देता है, जबकि सीएनजी पर उनचास एनएम का टॉर्क इससे निकलता है। इस गाड़ी में लगा है एक सौ पैंतालीस आर बारह L T eight P R का ट्यूबलेस टायर, जो कि आपके सफ़र को बिल्कुल स्टेबल रखता है। और जब आप सामान लेकर गाड़ी में जा रहे होते हैं तो हमेशा स्टेबिलिटी आपको सुकून देती है कि आप आत्मविश्वास से भरे हुए कहीं भी ब्रेकिंग करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी और ना ही किसी उबड़-खाबड़ रास्ते से जाने में आपको कोई तकलीफ होने वाली है। अब आप सोच रहे होंगे कि ये गाड़ी किस जगह पर ज़्यादा यूज होगी, तो मैं आपको बता दूं, agri products, pharma, food products, refrigerator transportation, FMCG और FMCD goods, e commerce, furniture, construction material, distribution of vegetable, distribution of fruits, vegetables, beverages और वाटर बोतल्स की सप्लाई में इसका सबसे ज़्यादा उपयोग होने वाला है। अगर आप इस Ace bi fuel C N G two point O के बारे में ज़्यादा जानना चाहते हैं तो आप Tata motors की ऑफिशियल वेबसाइट पर भी विजिट कर सकते हैं, आपको वहां पर सारी जानकारी मिल जाएगी। कंपटीशन में उठाकर देखेंगे तो इस गाड़ी का कोई और मुकाबला नहीं मिलने वाला है। अपनी बेहतर रोड प्रेजेंस और प्रैक्टिकलिटी के चलते ये एस bi fuel अब और काम आएगी उन लोगों के लिए जो इससे ज़्यादा पैसा कमाना चाहते हैं, क्योंकि ये व्यवसाय करने के लिए एक बढ़िया साधन होने वाला है, जहां पर आप ना सिर्फ कमाएंगे बल्कि एक कॉन्फिडेंस के साथ में अपनी गाड़ी को चला पाएंगे। इसके केबिन में जितना आराम है उतना ही आसान है इसमें सामान लादना।
A C N G two point O में ये मिलता है, मतलब इस तरीके से केबिन लाइट मिल जाती है जो कि बहुत अच्छी लगने वाली है आपको। बहुत देर से देख रहा था तो मज़ेदार, मतलब इल्यूमिनेशन भी काफ़ी अच्छा है। और ये केबिन मेरे हिसाब से मतलब छः दो, छः फीट दो इंच का हूँ मैं, और इस हिसाब से अंदाज़ा लगाइए कि मैं कितना आराम से यहाँ बैठा हूँ। और स्टीयरिंग भी पकड़ में आ रही है, अच्छी पकड़, यहाँ से हॉर्न वगैरह मिल जाता है, काफ़ी अच्छे से ये लगने वाला है। और यहाँ पर क्या चीज़ मिलती है देखिए, यूएसबी टाइप चार्जिंग पोर्ट दिया गया और मोबाइल वगैरह मैंने जैसे यहाँ रख दिया है, आप भी रख सकते हैं, सामान यहाँ रख सकते हैं आप। और बढ़िया मतलब स्पेस अच्छा लगेगा। और सीट की कुशनिंग वगैरह देखेंगे तो वो भी अच्छा लगने वाला है। मुझे लगता है यहाँ पे भी एक बंदा बैठ जाएगा, दो तो बैठ सकते हैं लेकिन एक बंदा यहाँ पे भी बैठ सकता है। और ये आपको फाइव स्पीड का गियर बॉक्स मिलता है, one two three four five, यहाँ पर आपको इस तरीके से मिल जाता है। और एक चीज़ बताता चलूँ आपको, क्योंकि ये A C N G two point O अब bi fuel के साथ आती है, तो इसका मतलब हो गया कि इसकी जो प्रैक्टिकलिटी है वो बढ़ गई। जब आपकी सीएनजी खत्म हो जाए तो गाड़ी रुकेगी नहीं, आप इसे पेट्रोल पे चलाते हुए अपना काम पूरा करिए, इसके बाद सीएनजी भरवाने जाइए। तो ये प्रैक्टिकलिटी के लिहाज से बहुत अच्छी चीज़ होती है जो कि अब यहाँ पर ऑफर कर दी गई है। अगर इसकी बात करेंगे जो यहाँ पर ओ आर बी एम दिए गए हैं वो भी परफेक्ट तरीके से काम कर रहे हैं और बाहर की विजिबिलिटी अच्छी आ रही है। हालांकि यहाँ पर आपको रोल डाउन इस तरीके से मिलता है, तो कॉमर्शियल व्हीकल में और उम्मीद नहीं कर सकते, बट केबिन इस हिसाब से देखेंगे तो काफ़ी एरी है। और अच्छी चीज़ क्या है, कार जैसा यहाँ पर आपको सनवाइजर वगैरह भी दे दिया है। अगर धूप ज़्यादा है, ड्राइवर साहब को लग रही है तो ये ऑन कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें अच्छी हैं। और यहाँ पर एम I D पर, मतलब यहाँ पर इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो दिया गया है उसके एम I D पर आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। हालांकि इसे चाबी नहीं है तो इसे दिखा नहीं पा रहा हूँ, बट ये बहुत अच्छे से दिया गया है। लाइट वगैरह आप यहाँ से ऑन कर सकते हैं और टर्न इंडिकेटर भी यहाँ पे है। और इस तरीके से आप वाइपर वगैरह चला सकते हैं, तो पूरा जो वाइपर है कारों में जैसे ऑपरेट करते हैं वो सब कुछ यहाँ से ऑपरेट कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको एक ही जो सामान रखने की जगह मिलती है, ये लॉक हो जाती है, तो इससे अंदाज़ा लगा लीजिए कि आपके सारे सामान यहाँ पर सेफ होने वाले हैं। म्यूजिक सिस्टम वगैरह लगा सकते हैं, उसकी सहूलियत दी गई है। और ड्राइवर साहब जब पीछे देखेंगे अपना सामान सही लदा है नहीं, तो उसके लिए ये जगह अच्छी लगने वाली है। और सबसे अच्छी चीज़ और लगेगा यहाँ पे कि एडजस्टेबल ये हेडरेस्ट यहाँ पर मिल रहे हैं, तो ड्राइवर साहब और पैसेंजर जो भी आपका को ड्राइवर बैठेगा वो आराम से बैठेगा। तो ये सारी चीज़ों का ध्यान रखा गया है। और को ड्राइवर की तरफ आपको एक हैंडल भी मिलेगा, ये काफ़ी अच्छा बन पड़ा है। तो कैसा लगा टाटा का ये न्यू एस में जो अब आ रहा है C N G two point O, comment करके जरूर बताइएगा।
bi fuel
इंतजार कर रहे हैं कमेंट बॉक्स में।